दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे RRB railway recruitment board 2024 online form fill up के बारे में। तो दोस्तों, आरआरबी का जूनियर इंजीनियरिंग का जो फॉर्म है स्टार्ट हो चुका है, तो आप अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप रजिस्ट्रेशन से लेकर प्रिंट तक आपको फॉर्म भर के दिखाऊंगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा ताकि वीडियो को देखकर आप आसानी से अपना फॉर्म भर सके। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले RRB apply dot G O V dot in की ये ऑफिशियल साइट पर आना है। तो दोस्तों यहाँ से आपका फॉर्म फिलअप होगा, तो आपको इसकी लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप डायरेक्ट लिंक के द्वारा इस पोर्टल पर आ जाएंगे। तो दोस्तों फॉर्म भरने से पहले आपको यहाँ पर recruitment of various post of junior engineering depot material और यहाँ पर ये देख सकते हैं इसका जो नोटिफिकेशन है, इसको आपको क्लिक करके सबसे पहले तो इसमें जो सारी डिटेल्स है अच्छे से आपको चेकआउट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर इसकी जो बात करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन संख्या यहाँ पर और इसकी जो ओपनिंग डेट है जो कि तीस सात दो हज़ार चौबीस से फॉर्म भरना स्टार्ट है। आप इसे उनतीस आठ दो हज़ार चौबीस तक अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों जो वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बैक पोस्ट नेम, यहाँ पर जूनियर इंजीनियरिंग, यहाँ पर यहाँ पर केमिकल सुपरवाइज़र, ये पोस्ट का नाम है, यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर पे लेवल सेवन का रहेगा। इन यहाँ पर इनिशियल पे यहाँ पर चौवालीस हज़ार नौ सौ और यहाँ पर पैंतीस हज़ार चार सौ। यहाँ पर दोस्तों एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर इस पोस्ट के लिए अठारह से छत्तीस और यहाँ पर इस पोस्ट के लिए अठारह से छत्तीस। यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आप देख सकते हैं सात हज़ार नौ सौ इक्यावन। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले तो ये नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेना है और आपको इसको पूरा पढ़ लेना है। अगर आप एलिजिबल है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको फॉर्म भर के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अप्लाई का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर अप्लाई पर इस यहाँ पर दोस्तों आपको अप्लाई लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको क्रिएट एन अकाउंट, सबसे पहले तो इसमें अकाउंट बनाना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। अगर आपने पहले इसका जो पहले पिछली जो वैकेंसीज निकली थी आरआरबी टेक्नीशियन, लोको पायलट, तो उसमें अगर आपने फॉर्म डाला था तो आप यहाँ से ऑलरेडी है वन अकाउंट, इस पर क्लिक करके लॉगिन करके फॉर्म भर सकते हैं। अगर पहली बार कर भर रहे हैं तो यहाँ पर आपको क्रिएट एन अकाउंट, इस पर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों फिर यहाँ पर आपको ओके बटन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, मैं स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ आपको बताऊंगा कि कैसे आपको फॉर्म में भरना है। तो अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो यहाँ पर दोस्तों कंट्री, आप यहाँ पर अपनी कंट्री सेलेक्ट कर लेंगे इंडिया। उसके बाद में यहाँ पर आती है पर्सनल इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको जो भी डिटेल्स बता रहा हूँ वो यहाँ पर डेमो डिटेल्स है, सैंपल के तौर पर बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको अपना फुल नेम डाल देना है और यहाँ पर दोबारा से आपको अपना फुल नेम डाल देना है।
यहाँ पर दोस्तों have you change your name, अगर आपने दसवीं के बाद में नाम चेंज कराया है तो यहाँ पर यस करके और यहाँ पर चेंज नेम डाल देंगे, नहीं कराया है तो आपको नो पर टिक करना है। यहाँ पर आता है डेट ऑफ बर्थ, इस कैलेंडर से आपको सबसे पहले तो यहाँ पर अपना ईयर इस पर क्लिक करके जो भी आपका ईयर है वो यहाँ पर ईयर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से मंथ और डेट ये सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर दोबारा से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में सेलेक्ट जेंडर, आप मेल कैंडिडेट है फीमेल कैंडिडेट सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर दोबारा से सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर दोस्तों आता है फादर्स नेम, यहाँ पर इस बॉक्स में फादर्स नेम डालेंगे। यहाँ पर दोबारा से फादर्स नेम, यहाँ पर मदर्स नेम डालेंगे दोनों बॉक्स में। यहाँ पर दोस्तों आपको please enter your Aadhaar card number, यहाँ पर आधार नंबर डालेंगे और वेरीफाई यूजिंग आधार इस पर क्लिक करके आपको आधार पे जो नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी जाएगा, तो ओटीपी डालकर वेरीफाई कर लेना है। अगर आपके पास में आधार कार्ड नहीं है तो यहाँ पर do not have Aadhaar card इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कोई भी एक गवर्नमेंट आईडी इस लिस्ट में से जो है एक सेलेक्ट कर लेना है और उसका डॉक्यूमेंट नंबर यहाँ डालेंगे, इशू डेट और इशू अथॉरिटी किसने इशू किया है और इशू प्लेस कहाँ से इशू हुआ है और कब हुआ है वो डेट सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल, यहाँ पर दोस्तों आता है आपका ईमेल आईडी, ईमेल आईडी यहाँ पर टाइप करेंगे और जनरेट ईमेल ओटीपी इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी ईमेल पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी यहाँ पर डालेंगे और यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे अपना वैलिड और यहाँ पर मोबाइल ओटीपी पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो मोबाइल पर ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पर डालकर वेरीफाई करेंगे। उसके बाद में क्रिएट your password, तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक पासवर्ड बना लेना है जो कि यहाँ पर एक बड़ा अक्षर और छोटे अक्षर और स्पेशल कैरेक्टर और कुछ नंबर मिलाकर चारों चीज़ मिक्स करके दोनों में सेम पासवर्ड डालेंगे और ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे और दोस्तों preview and create an account इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर फिर आपको एक बार प्रीव्यू चेकआउट कर लेना है, रजिस्ट्रेशन में जो डिटेल्स भरी है वो। उसके बाद में इस बॉक्स पर टिक करेंगे I have rechecked और क्रिएट एन अकाउंट इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। तो यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर, आपने जो पासवर्ड बनाया पासवर्ड डालेंगे, कैप्चा कोड फिल करेंगे, लॉगिन करेंगे। दोस्तों यहाँ पर फिर आपका डेटाबेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों ये नोटिफिकेशन है, चाहो तो पढ़ सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सी एन नंबर और यहाँ पर junior engineer JE depot material और सुपरिटेंडेंट डीएमएस केमिकल एंड दोस्तों ये नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों select the RRB for which you wish apply, तो यहाँ पर दोस्तों आपको कौन से जोन से अप्लाई करना है तो यहाँ पर अपना जोन सेलेक्ट करेंगे, इस डब्बे पर टिक करेंगे और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर this data is fetch from your previous save data, यहाँ पर चेक the all details. तो यहाँ पर दोस्तों आपकी जो आपने अगर पहले रजिस्ट्रेशन किया है, कोई भी फॉर्म भरा है, तो मैंने आप पहले से इसमें फॉर्म भरा था तो ये डिटेल्स यहाँ पर ले ली गई है। तो यहाँ पर दोस्तों आपकी जो डिटेल्स है पहले से ले ली जाएगी। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आपको मैरिटल स्टेटस, आप मैरिड है अनमैरिड सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपका रिलीजन सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर दोबारा यहाँ पर दोस्तों मदर टंग आपकी मातृभाषा क्या है वो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर चॉइस ऑफ लैंग्वेज एग्जामिनेशन के लिए कौन सी भाषा में एग्ज़ाम देना चाहते हैं अपनी भाषा सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर परमानेंट विजिबल मार्क आइडेंटिफिकेशन, आपके शरीर पर कोई निशान होगा जैसे हाथ पैर मुँह में तिल, तो यहाँ पर मॉल ऑन फेस इस तरीके से आप लिख सकते हैं। यहाँ पर दूसरा जो आइडेंटिफिकेशन मार्क है वो यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद में यहाँ पर कैटेगरी, आपकी कैटेगरी यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों आता है पोस्टल एड्रेस, आपका प्रेजेंट एड्रेस, तो यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर अपना फुल एड्रेस डालेंगे, यहाँ पर अपनी बिली, यहाँ पर दोस्तों विलेज या सिटी टाउन का नाम डालेंगे, यहाँ पर अपने एरिया का पिन कोड डाल देंगे और यहाँ पर अगर परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पर दोस्तों सेम एड्रेस डाल देंगे, अलग से देना चाहते हैं तो अलग से भी दे सकते हैं। उसके बाद में सेव बटन पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट करेंगे। दोस्तों यहाँ पर फिर अगली स्टेप आती है आपकी कैटेगरी डिटेल्स। तो यहाँ पर are you ex serviceman में है तो यहाँ पर यस करके उसकी सर्विस की यहाँ पर आर्मी में है या नेवी या एयरफोर्स उसकी रैंक ये डिटेल्स दे देंगे, नहीं है तो नो पर टिक करेंगे। उसके बाद में पर्सनल विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी में आते हैं तो आप यहाँ पर यस करके उसकी डिटेल्स दे देना है, नहीं आते हैं तो नो पर टिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर आता है दोस्तों economically backward class EBC detail, अगर आप ईबीसी सर्टिफिकेट होल्डर है तो यहाँ पर यस करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपके पास में इकोनॉमिकली बैकवर्ड ईबीसी कैंडिडेट यहाँ पर एनुअल फैमिली इनकम जिसकी पचास हज़ार से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, बीपीएल कार्डधारी होना चाहिए और सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर ये इसके द्वारा आपके पास में सर्टिफिकेट होना चाहिए इसका बीपीएल कार्ड। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो इसकी फ़ीस लग रही है फ़ीस कंसेशन के लिए दिया हुआ है, तो अगर चाहते हैं इसमें फ़ीस कंसेशन में तो आप यहाँ पर यस करके उसकी डिटेल्स दे सकते हैं। अगर नहीं चाहते हैं, नहीं है आपके पास में बीपीएल कार्ड ये ईबीसी कार्ड, तो नो पर टिक कर देना है। यहाँ पर detail of serving railway applicant, अगर आप पहले से रेलवे में हैं तो यहाँ पर यस करके यहाँ पर उसकी डिटेल्स दे देना है, नहीं है रेलवे में तो नो पर टिक करेंगे। यहाँ पर आता है करंट एम्प्लॉयमेंट डिटेल, अगर आप यहाँ पर दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट या पीएसयू डिपार्टमेंट में आप जॉब करते हैं पहले से तो सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आपको not applicable पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में दोस्तों आता है यहाँ पर बैंक की डिटेल्स, तो यहाँ पर बैंक डिटेल देना है। यहाँ पर रिफंड फ़ी, तो only account number and IFSC code are use for refund. पर दोस्तों ये अकाउंट नंबर आईएफएससी कोड आपको जो एग्ज़ाम होगा सीबीटी बंद दे देंगे तो आपको यहाँ पर फीस रिफंड की जाएगी। तो यहाँ पर उसके लिए अकाउंट नंबर मांगा जा रहा है, तो यहाँ पर name of the account holder name डालेंगे, यहाँ पर अकाउंट नंबर डालेंगे, कंफर्म अकाउंट नंबर डालेंगे और यहाँ पर आईएफएससी कोड डालेंगे और कंफर्म करेंगे तो आपका यहाँ पर बैंक का नाम ले लिया जाएगा। उसके बाद में सेव करेंगे और यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर फिर आती है आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स, तो यहाँ पर आपको मैट्रिकुलेशन की आपकी जो डिटेल्स है वो यहाँ पर ऑलरेडी आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद में अगर आपको ऐड करना है तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी जो टेंथ की डिटेल्स है वो यहाँ पर स्टेट कौन से स्टेट से पास किया सेलेक्ट करेंगे, कौन से डिस्ट्रिक्ट था आपका स्कूल, यहाँ पर कौन सा बोर्ड था और यहाँ पर डेट ऑफ पासिंग, यहाँ पर रोल नंबर, ये यहाँ पर डाल के सेव कर देंगे। दोस्तों टेंथ की डिटेल्स देने के बाद में फिर यहाँ पर आपके पास में three year diploma in engineering का है या फिर बैचलर ऑफ साइंस है या फिर डिग्री इन इंजीनियरिंग की है। तो यहाँ पर दोस्तों आपके पास में जो भी डिटेल्स है इसमें से वो यहाँ पर ऐड कर देंगे। यहाँ पर आपके पास में डिग्री इन इंजीनियरिंग की है तो ये सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर डिसिप्लिन, यहाँ पर दोस्तों क्या था आपका डिसिप्लिन सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर सब स्ट्रीम डालेंगे। यहाँ पर कौन से स्टेट से आपने किया है स्टेट यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे और दोस्तों उसके बाद में यहाँ पर आता है नेम ऑफ कॉलेज या यूनिवर्सिटी का नाम डालेंगे। यहाँ पर पासिंग ईयर डालेंगे, डेट और ऐड बटन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों अपनी क्वालिफिकेशन अच्छे से आपको ऐड कर लेना है। उसके बाद में ऐड करते जाएंगे। उसके बाद में नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों फिर आपका जो photo and signature are automatically fetch ली जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपने फॉर्म भरा था पिछला तो वहाँ से आपकी जो फोटोग्राफ है वो यहाँ पर ले ली जाएगी। दोस्तों आपकी जो फोटोग्राफ है और सिग्नेचर, आपने कोई पिछला फॉर्म भरा था तो वहाँ से भी आप चाहो तो उसी फ़ोटो को रखना चाहते हैं तो उसी को भी रख सकते हैं। अगर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर दोस्तों ब्राउज़ पर क्लिक करके आपको दोबारा से अपने फ़ोटोग्राफ अपलोड कर सकते हैं। आपका फ़ोटोग्राफ ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो फ़ोटोग्राफ है colour passport size photograph with white background का होना चाहिए और यहाँ पर not older छः मंथ से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों इस चीज़ का विशेष तौर से ध्यान रखना है कि आपको लेटेस्ट फ़ोटो खिंचवाना है, पीछे का वाइट बैकग्राउंड रखना रखवाना है। तो दोस्तों आपका जो फोटोग्राफ है यहाँ पर जिसका साइज़ यहाँ पर देख सकते हैं 320 गुणे 240 पिक्सल, ये साइज़ में ही होना चाहिए, तभी आपका फ़ोटो अपलोड होगा। दोस्तों आप फ़ोटोशॉप से या फिर ऑनलाइन वेबसाइट आती है उससे भी आप इसे ये साइज़ में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके बाद में जिसका साइज़ 30 केबी से 70 केबी के बीच में होना चाहिए। एक स्थिति में कैमरे के सामने और दोनों कंधे और दोनों कान स्पष्ट रूप से दिखाई देना चाहिए। तो यहाँ पर इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। उसके बाद में यहाँ पर आता है दोस्तों आपका सिग्नेचर। तो यहाँ पर आपका जो सिग्नेचर है, यहाँ पर आपका सिग्नेचर पहले से आ जाएगा। अगर आप अपलोड करना चाहते हैं तो ब्राउज़ पर क्लिक करके दोबारा से अपना सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं, जिसका साइज़ 30 केबी से 70 केबी के बीच में होना चाहिए जेपीजी फॉर्मेट में। और यहाँ पर दोस्तों इसका जो डायमेंशन है यहाँ पर आप देख सकते हैं 50 एम एम गुणित बीस एम एम। तो यहाँ पर ये साइज़ में ही आपको यहाँ पर 140 गुणित 60 पिक्सल और यहाँ पर ये साइज़ के अंदर ही आपको इसका साइज़ बनाना है तभी अपलोड होगा। तो आप फ़ोटोशॉप से या ऑनलाइन वेबसाइट से आप आसानी से इसका साइज़ बना सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों आपको लगता है कि ये साइज़ रखना है तो सेव बटन पर क्लिक करेंगे।
दोस्तों फिर सेव बटन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर फिर आता है आपका order of preference the post. तो यहाँ पर दोस्तों आपने जो भी आपकी क्वालिफिकेशन भरी है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आपकी जो एलिजिबल पोस्ट शो होगी। तो यहाँ पर दोस्तों अलग अलग रीजन भी यहाँ पर आपने को देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर W C R junior engineer, यहाँ पर W C R junior engineer. तो दोस्तों आपकी क्वालिफिकेशन के अनुसार यहाँ पर जो पोस्ट है वो आप इसमें चाहो तो एक में भी आवेदन कर सकते हैं या तो सभी का प्रेफरेंस दे सकते हैं। तो जैसे आपको यहाँ पर ये चाहिए तो इस प्लस के आइकन पर आपको टिक कर देना है। तो यहाँ पर फर्स्ट नंबर पे आ जाएगा। फिर आपको मान लीजिए ये चाहिए तो इस पर टिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप चाहो तो सभी का प्रेफरेंस दे सकते हैं, अगर कोई एक का देना चाहते हैं तो एक का भी दे सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों इस बॉक्स पर आपको टिक कर देना है और यहाँ पर दोस्तों सेलेक्ट एलिजिबल एग्ज़ाम ग्रुप, यहाँ पर सिविल एंड अलाइड इंजीनियरिंग, तो यहाँ पर आपको इस पर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आपको डिक्लेरेशन इस बॉक्स पर आपको टिक कर देना है और यहाँ पर भी टिक करना है। यहाँ पर आपका प्लेस का नाम, आप कहाँ से फॉर्म भर रहे हैं, कहाँ पर रहते हैं, अपनी सिटी का नाम यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद में दोस्तों सेव बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर प्रीव्यू इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको फाइनल सबमिट करने से पहले एक बार अच्छे से सारी डिटेल्स को चेकआउट कर लेना है। उसके बाद में नीचे की साइड में जाना है और I have rechecked इस पर टिक करेंगे और सबमिट वाला ऑप्शन मिलेगा, सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। अगर आप कुछ एडिट करना चाहते हैं तो अभी एडिट कर सकते हैं। सबमिट करने के बाद में आपको फाइनली आपको अपने फॉर्म की पेमेंट कर देना है। जैसे आप अपने फॉर्म की पेमेंट कर देंगे तो आपका फाइनली फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो उसका प्रिंट आउट निकाल कर सेव करके अपने पास में रख लेना है। दोस्तों यहाँ पर आपको एप्लीकेशन हिस्ट्री देखना है तो यहाँ से आप अपनी एप्लीकेशन हिस्ट्री भी देख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप RRB railway recruitment board JE junior engineer 2024 का ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे आसानी से भर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे भी आपको इससे रिलेटेड नोटिफिकेशन समय समय पर मिल सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।